इन इस लेक्ट्चिर आई विल टॉक अबाउट कंपाइलर हम एक बेसिक से कंपाइलर के इंट्रडेक्शन की बात करेंगे के कंपाइलर आखरकार क्या है और कंपाइलेशन किस तरह से होती है अगर हम आपस में भी कम्यूनिकेट करते हैं तो हमें किसी लैंग्विज की जरूरत होती है चाहे हम आपस में बात कर रहे हों या किसी एप को यूज कर रहे हों तो वह नीड लैंग्विज आपके पास सेम भी हो सकती है अगर सेम नहीं हो तो हम क्या करते हैं हम तो हम कुछ मिलता है हमारी लांग्विज का नहीं है तो हम उससेji स्याट लेते हैं यूज कुग्ल रांस्लेटर तो यहां पे रहे का काम बहुत इंपॉर्ट To tools है कि हम बींग औन हमने एक मशीन के साथ, आंग ओफ करना है म Update मशीन के साथ इंटरएक्ट करने के लिए क्लिल को छाइए और वो लैंग्विज हैं उन कमक्न है हमारे पास ये प्रोग्रामिंग फस्कतंभ क्लेश है चाहे C है Python है कोई भी एक programming language हो कि हम इस समझ आ सके हम से इस्तमाल करते हैं So language जो हम बात करें C की Python की यह सारी languages तो आपके पास high level languages है अब high level language क्या है जिसमें आप English की words और कुछ sentences यूज करते हो एक structure बनाते हो लेकिन क्या हमारी high level language जो है वो आपके machine भी ऐसे as it is जो समझ सकती है तो उसका जवाब आपके पास नहीं है क्योंके computer जो है machine आपकी वो एक low level language को समझती है उसके लिए आप python में ये c में code कर रहे हो तो उसे as it is आपकी बात को नहीं समझेगी कि आप क्या कहना चाहरे हो तो अब यहां पे एक barrier आगया कि आप high level language में बात कर रहे हो machine आपकी जो है वो low level में समझ रही है तो यहां पे हमें जरूरत है एक medium की एक translator की जो के आपकी high level language की बात को low level की बात में convert करे और convert करके machine को समझाए तो यह काम आपके पास compiler कर रहा है compiler is basically a software program जो कि क्या करता है एक high level language को as a input get करता है और उससे एक low level language आपको translate करके देता है so basically compiler is a translator और वो low level language जो है वो फिर आपके machine के लिए समझना आसान होती है so what is compiler? compiler is basically a software program जो कि high level language को low level language में translate करता है so that's all about today's lecture so so so